नमस्कार, आज कर्मी का साग बनाएंगे। इसे कलमी का साग, नारी का साग और भी बहुत सारे नामों से जाना जाता है। इसे आलू के साथ बनाएंगे। यह साग बहुत ही हेल्दी होता है। बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक दो बंडल साग ले लेंगे। इसके पत्ते तोड़ लेंगे। पत्ते जो अच्छे होंगे उसको हम रख लेंगे। ख़राब पत्ते हैं, पीले पत्ते हैं, उसको हटा देंगे और डंठल भी हटा देंगे। मुलायम डंठल आप ले सकते हैं। अब इस साग को तीन चार पानी बहुत ही अच्छा धो लेंगे, क्योंकि साग में मिट्टी भी होता है बहुत ज़्यादा। बहुत ही अच्छा हम धो लेंगे। अब इसको डालने के लिए दो आलू, एक टमाटर, एक प्याज, सात आठ कली लहसुन का, दो हरी मिर्च ले लेंगे। लहसुन को हम छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे। इसे मैंने छील लिया था। सभी चीज़ों को धो कर लेंगे। इस तरह से छोटे छोटे काट कर रेडी कर लेंगे। अब तेल गरम करेंगे। दो चम्मच के करीब तेल मैंने गरम कर लिया है, सरसों का तेल लिया है। अब इसमें वन टीस्पून जीरा तड़का लेंगे। जीरा जब तड़क जाएगा तब इसमें लहसुन भी डाल देंगे। लहसुन को अच्छा गोल्डन ब्राउन होने देंगे। अब तब तक मैं हरी मिर्च काट लेती हूँ। दो हरी मिर्च मैं डालूंगी, उसे भी बारीक बारीक काट लेती हूँ। जब लहसुन पक जाएगा, गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, तब इसमें एक लाल मिर्च तोड़कर डाल देंगे। लाल मिर्च जब थोड़ा पक जाएगा तब इसमें कटी हुई हरी मिर्च को भी डाल देंगे। अब इन सबको थोड़ा और पका लेंगे। जब ये थोड़ा पक जाएगा तो प्याज को भी टुकड़ों में काट कर डाल देंगे। प्याज को आप बड़े साइज में भी काट सकते हैं, छोटे भी काट सकते हैं, किसी भी तरीके से काट कर इसको डाल देंगे और इसे थोड़ा पिंक कलर का होने देंगे। हल्का जब पक जाएगा तब इसमें आलू को भी काट कर डाल देंगे। दो आलू मैंने लिया है, छील कर ले लिया था और इसे मोटे मोटे काट लेंगे। किसी भी तरीके से आप काट सकते हैं। अब इसमें हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर वन टीस्पून और नमक स्वाद के हिसाब से डालेंगे। नमक आप साग है तो थोड़ा हल्का ही डालिए, तभी ये ज़्यादा अच्छा लगता है। अब इन सबको थोड़ा पका लेंगे और जो कर्मी का साग है जिसको हमने धोकर रखा था उसे काट लेंगे। इस तरह से बारीक काट लेंगे। साग को बारीक काटेंगे तभी यह खाने में ज़्यादा टेस्टी बनेगा। अब इसे काट कर बर्तन में रख लेंगे। आलू जब थोड़ा भुना जाएगा तब हम इसमें साग को भी डाल देंगे। अब साग को डालकर थोड़ी देर में चला लेंगे और इसे ढककर पकाएंगे। थोड़ा इस तरीके से चला लेंगे। अभी थोड़ा साग ज़्यादा दिख रहा है, थोड़ी देर में यह गल जाएगा क्योंकि इसमें हमने नमक भी डाला है, तो पत्ते थोड़ी ही देर में गल जाएंगे।
यह अच्छा गल चुका है। अब इसमें टमाटर भी बारीक काट कर डाल देंगे। इस तरह से मैंने टमाटर काट लिया है, इसे भी डाल देंगे। अब इस साग को चला लेंगे और ढककर पकाएंगे। पाँच पाँच मिनट पर इसको चलाते रहेंगे और ढककर पकने देंगे। इसी तरह से चलाते चलाते थोड़ी देर में आलू पक जाएगा। जब आलू पक जाएगा तब यह साग बनकर रेडी हो जाएगा। यह साग काफ़ी हेल्दी होता है और यह साग जब मिलता है तो इसे ज़रूर खाना चाहिए। इसको आप बिना आलू के भी बना सकते हैं। यह साग पककर रेडी हो चुका है, आलू भी अच्छा पक गया है। इस साग को सर्व करेंगे, चूल्हे को बंद कर देंगे। इस तरह से आप कटोरी में सर्व कर लीजिए। साग बहुत टेस्टी बना है। इसे आप रोटी, पराठा, चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं। हेल्दी साग बनकर रेडी है, टेस्टी भी बना है। इसे बनाइए, खाइए।